Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की वीडियो में आप लोगों से बात करने आया हूं shiba inu crypto token के बारे में। shiba inu जिसका प्राइस लास्ट 24 our के अंदर लगभग साढ़े छह परसेंट बढ़ा है। इस टाइम पर अगर आप लोग आईएनआर में चेक करेंगे तो डॉट के बाद ट्रिपल जीरो के साथ 87 की सीरीज है। विनर्स, shiba inu का प्राइस बढ़ने का बहुत बड़ा इंपैक्ट कल से ही स्टार्ट हो चुका है, जब से shiba inu ने मेटावर्स के डिले के लिए अपोलोजाइज किया और उसके साथ साथ shiba inu ने अपना नेक्स्ट फ्यूचर प्लान डिस्कस किया। shiba inu के इकोसिस्टम के अंदर आप भी जानते हैं फ्यूचर में आप लोगों को दो बहुत बड़े प्रोजेक्ट दिखने वाले हैं और वो जो प्रोजेक्ट है वो कहीं ना कहीं पर shibarium ब्लॉकचेन पर ही लॉन्च किए जाएंगे। It means 2022 के एंड तक shibarium ब्लॉकचेन भी फाइनली आप लोगों को मार्केट में आती दिखाई देगी और वो बहुत बड़ा वक्त होगा जब shiba inu एक proper blockchain based crypto token बनेगा। दोस्तों, shiba inu की जो बुलिश आप लोग देख पा रहे हो, इसका सबसे बड़ा रीजन है shiba inu ने अपने मेटावर्स के अंदर जो अब नया कदम रखा है और अपने टेक्निकल एडवाइजर की टीम को भी सेटिंग अप करना स्टार्ट कर दिया है। और इस मेटावर्स के बड़े अपडेट के साथ shiba inu को फाइनली मिल चुकी है एक और नई listing. Yes my friends, Shiba Inu finally listed by top US exchange Bittrex. दोस्तों, आप लोग भी जानते हो बिनांस अगर वर्ल्ड की लार्जेस्ट एक्सचेंज है तो कहीं ना कहीं पर crypto मार्केट के अंदर जितने भी यूएस बेस्ड एक्सचेंजेस हैं उनके ऊपर लिस्टिंग पाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है और shiba inu लगातार इन चैलेंज को कहीं ना कहीं पर अब धीरे-धीरे करके पूरा करता हुआ दिखाई दे रहा है। टॉप यूएसए की एक्सचेंज माने जाने वाली बिट्रेक्स के ऊपर फाइनली shiba inu को अब लिस्टिंग मिल चुकी है। इस लिस्टिंग के पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है my friends, वो रीजन ये है कि अब shiba inu को crypto कम्युनिटी के अंदर आप लोग मीम cryptocurrency कल्चर का टोकन नहीं बोल सकते। shiba inu ने फाइनली बहुत जगह पर as a utility method approach किया और सक्सेस हुआ। फिर shiba inu ने three D virtual world metaverse में एंट्री ली और वहां पर पॉपुलर हुआ। अब shiba inu ने प्रॉपर अपने एडवाइजर्स को भी धीरे-धीरे करके मेटावर्स की टीम में जोड़ना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं shiba inu की मेटावर्स अनाउंसमेंट में या shiba inu के मेटावर्स टीम में सबसे पहले एंट्री किसकी हुई या सबसे पहले किसका welcome किया गया। दोस्तों, आप ये आर्टिकल बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि इस आर्टिकल से आप लोगों को shiba inu का फ्यूचर बहुत इजी तरीके से दिखना स्टार्ट हो जाएगा। Shiba Inu welcomes David Kern to the Shib metaverse team. अब ये डेविड कर्न कौन है जिन्हें शिबा की मेटावर्स टीम के अंदर शामिल किया गया है और क्यों इस पर्सन के नेम को हाईलाइट किया जा रहा है, ये सबसे बड़ी बात आप लोगों को जाननी है।
Winners, Shiba Inu के मेटावर्स को जुलाई 13 2022 को फाइनली एक रिलीज अप्रोच मिली और जो मेटावर्स था उस मेटावर्स के अंदर अब shiba inu ने अपना पार्ट रोल प्ले करना स्टार्ट कर दिया। और डेविड कर्न, ये जो पर्सनैलिटी है, इस पर्सनैलिटी को लगभग 17 से ज्यादा वीडियो गेम्स का क्रेडिट मिल चुका है। एक प्रॉपर टेक्निकल आर्टिस्ट रहे हैं सोनी के साथ, एक टेक्निकल डायरेक्टर रहे हैं बहुत सारी एनिमेशन और गेम प्रोड्यूसिंग कंपनीज के साथ, बहुत सारी गेम को इन्होंने लॉन्च किया है। और फाइनली मेटावर्स भी आप लोग जानते हैं एक एनएफटी बेस्ड कंप्यूटर गेमिंग ही होने वाली है, जिसके अंदर हम सब लोगों को वीआर वर्चुअल रियलिटी के बहुत बड़े एक्सपीरियंस देखने को मिलेंगे, आगमेंटेड रियलिटी को देखने को मिलेगा, एक्सटेंडेड रियलिटी मिलेगा, मिक्स्ड रियलिटी मिलेगा। तो metaverse basically exactly a combination of NFTs with the benefit of VR, AR, XR and MR. और वहां shiba inu को कहीं ना कहीं पर एक टेक्निकल लीड की बहुत ज्यादा जरूरत थी, एक ऐसा टेक्निकल पर्सन जिसको फाइनली गेम्स की नॉलेज हो और उस गेम्स में कैसे नंबर ऑफ कंपोनेंट्स को एनएफटी बनाकर मेटावर्स को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जाएगा। That's why Shiba Inu is approaching David Kern और फाइनली डेविड कर्न ने अब shiba inu की मेटावर्स टीम को ज्वाइन कर लिया है। अब shiba inu का अगला बहुत बड़ा कदम है कि वो shibarium ब्लॉकचेन के ऊपर फोकस कर रहा है और इधर से डेविड कर्न जो हैं वो कहीं ना कहीं पर three D modelling, animation, level building कैसे होगा, प्रोडक्शन मैनेजमेंट कैसे होगी, गेम्स को बहुत सारे प्लेटफॉर्म पर कैसे रन किया जाएगा, कैसे पूरी टीम को सपोर्ट वो करेंगे और गेम्स में जो number of equipments, number of gadgets, number of components, जो भी पूरा स्ट्रक्चराइज है उसको कैसे फाइनली एनएफटी बनाकर लॉन्च किया जाएगा। अब shiba inu फाइनली मेटावर्स में रेडी हो रहा है और इधर से अपनी ब्लॉकचेन लाने की पूरी कोशिश कर रहा है। और 2022 वो साल बनने वाला है जब shiba inu meme cryptocurrency culture के टैग को खत्म कर देगा फाइनली और बन जाएगा मेटावर्स के साथ साथ ब्लॉकचेन बेस सबसे बड़े इकोसिस्टम का पोटेंशियल टोकन। दोस्तों वो टाइम होगा shiba inu से बहुत ज्यादा रिटर्न गेन करने का। तो आप लोगों ने जितने भी shiba inu को अभी तक होल्ड करके रखा है, आप ये समझिए आप एक बहुत अच्छी चॉइस के साथ ऑलरेडी अपनी इन्वेस्टिंग कर चुके हैं। बाकी आप लोगों को अपनी रिसर्च भी खुद करनी है। क्या आपको भी सच में ऐसा लगता है कि shiba inu फाइनली मेटावर्स में जो अब कदम रख चुका है और मेटावर्स के अंदर नए से नए स्टेप ले रहा है और इधर से अपनी ब्लॉकचेन रेडी कर रहा है और 2022 के एंड तक वो ब्लॉकचेन भी मार्केट में आते दिखाई देगी, तो एग्जैक्टली आपकी रिसर्च क्या कहती है वो आप लोग एक बार खुद से जज कीजिए। So this is the latest updates on Shiba Inu. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.